नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करता हूं कि आप सब लोग स्वस्त होंगे और इपनी पढ़ाई में ब्यस्त होंगे तो आज हम बात करने वाले हैं कुछ हट करके अर्थात कुछ मझेदार प्रस्न के बारे में क्योंकि आज की ऐसे प्रस्ण है जो की civil services में पूँचे जाते हैं आप देख लिजिए कि कैसे कैसे science के प्रस्ण होते हैं जो की IS और PCS की परिछाओं में पूचे जाते हैं तो आज इस पर बात करने वाले हैं देखिए लिजिए पहला प्रस्ण क्या करा दोस्त पहले आज मानो इतना ज्यादा खोज कर चुका है सब कुछ खोज लिया है लेकिन एक ऐसी आत्मा की खोज नहीं कर पाया है कि एक dead body में उसे डाल दे तो dead body फिर से जिंदा हो जाए पस यहीं नहीं कर पाया है बाकि तो सब कुछ हो गया है नएने प्रकार कि जैसा चाहर है वो इस कि हिक्स बोसान है कि मेसान है देखे हम आपको ददे यह जो निउट्रीनो है और एंटी निउट्रीनो एंटी प्रोटार मेसान यह क्या है परमाड के एस्थाइकन है परमाड के एस्थाइकन है मेसान क्या है यह पाई मेसान और म्यू मेसान दूई प्रकार की होते हैं पाई का ये अस्थाई कण ये भी है क्योंकि परमाड का अस्थाई कण में हम आप उदादे कौन-कौन से इलिक्रान है प्रोटान है और न्यूट्रान है ये अस्थाई कण कहराते है कि इसके परमाड के आइटम के ठीक है आप देखिए कह रहा है कि बोचरचित जो गाड़ पाड़किल है क्या है तो इसका सही उत्तर क्या है हिक्स बोसोन है क्या है मेरे दोस्त इसका सही उत्तर है हिक्स बोसोन आप समझे ये हिक्स बोसोन के बारे में या खिर ये क्या है देखिए सबसे पहले हम आपको वजा दे इसकी परिकल्पना की गई थी किसकी गाड़ पाड़ किल की इससे गाड़ पाड़ किल अथात इसे क्या कहते हैं इस्वरी कल भी कहते हैं गाड़ पाड़ किल को और इसकी खोज किसने किया था किसने इसको खोजा था दोस्त इसकी खोज किया था पीटर हिग्स और फ्रांसवा एगलार्ट ठीक है पीटर हिक्स और फ्रांसवा एगलार्ट ने इसकी खोज किया था और इस कारण से इन है इन दोनों लोगों को इस कारण से कब 2013 में नोबल पुरसकार से सम्मानित किया गया था किस से सम्मानित किया गया था दोस्त नोबल पुरसकार से सम्मानित किया गया था पीटर हिक्स और फ्रांसवा एगलर्ड को इनकी खोच के लिए और इसका जो गाड़ पार्ड के लिए इसका सत्यापन कब किया गया इसका प्रयोगिक सत्यापन हुआ था 14 मार्च 2013 में और इस सत्यापन के बाद ही इन लोगों को नूबल पुरुषकार से सम्मानित किया गया था ठीक है तो है ना कुछ मज़ेदार चलिए अगला प्रसंद देखते हैं दोस्त कि अगला प्रसंद क्या कह रहा है अगला प्रसंद देखिए कि रास्ट्री भौत की प्रियोग साला इस्तिती है रास्ट्री भौत की प्रियोग साला देखिए अगर पर physics के लिए हम पूछ रहा है physics की भौत की प्रियोग साला कहां इस्तित है अभी इसके बाद बात करेंगे chemistry की प्रियोग साला कहां इस्तित है राष्ट्री फोट की प्रियोग सला कहा इस्तित कारा कि नई दिल्ली में है कि इच्छे नई में है कि कोलकाता में कि बंगलरू में अगर आप साइन्स पढ़ रहें दोस्त तो यससे तो आपको जानना बहुत जरूरी है और ऐसे ही यही कोश्चन पूछे जाते हैं सिविल सर् देख रहा है आप मैंने देल ही और यह तिरंगा मैंने आज तो लगाई दिया है समझ रहें तो चलिए अगला प्रसंद देखते हैं दोस्त तीन नमबर का कोश्चन क्या करा है इसको भी देख लेते हैं तीन नमबर में कह रहा है कि राष्ट्री रासाइनिक प्रियोग साला अभी भावतिक प्रियोग साला मैंने बता नई दिल्ली में है आप कह रहा है कि राष्ट्री रासानिक प्रियोग साला कहां इस्थित है कह रहा है कि लखनव में है कि नई दिल्ली में है कि पूने में है कि हैदराबाद में है कहां है राष्ट्री रासानिक प्रियोग साला क कहा है रासानिक प्रियोग साला कहां इस्तित है दोस्त तो यह है इस्तित है पूरे में कहां इस्तित है पूरे में और आप जो देख रहे हैं बिल्कुल यही है क्या रासानिक प्रियोग साला ही है यह आप देख रहे हैं इसका बिल्कुल क्या लगा हुआ है बिल्कुल में कब हुई थी दोस्त इसकी स्थापना हुई थी 1950 में और ये एक संगठक प्रयोग साला है किसका CSIR की संगठन प्रयोग साला है समझने है चलिए अगले कोशन की बात करते हैं कोशन नमर चार क्या करहा है इसको भी देख लेते हैं देखे ज़रा अगला कोशन क्या है करा है क ये अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन था, लो भाई, खुब आता है ना, GSGK में आप लोग पढ़ते हैं, कि अंतरिक्ष में प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन था, अंतरिक्ष में जाने वाला कहां, अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम बैक्ति क कौन था करा यूरी गागरिन था कि एलन सैफ़र्ड था कि एस टिटो था कि जॉन यंग था तिसका सही उत्तर क्या है दोस्त हम आपको दा दे कि अंतरिक्ष में जाने वाला पहला ब्यक्ति यही कौन यूरी गागरिन सहब थे कौन थे यूरी गागरिन सहब अब यहां एक बा आती है कि अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला कौन है तो जरा चलिए इन लोगों के बारें थोड़ा सा देख लेते हैं देखिए हम आपको बता दे दोस्त ये फर्स्ट मैन इन स्पेस दे स्टोरी आफ यूरी गैगरीन ठीक है यूरी गैगरीन थे जो प्रथम जो कहां ग सौवियद संग ने 14 अप्र Lindsay 1961 में आप देख रहें विल्कुन इनको भेज ही दिया था अंतरिक्ष में जाने वाली दुनिया की प्रथम महिला कौन थी तो दुनिया की प्रथम महिला थी इसी के सहायता से इसी के द्वारा गय थे कौन भाई गय थे यूरी गौगरीम जो कब गय थे कब सोवियत संग ने भेजा था तो 14 अप्रेल 1961 को वो भेजा था वो स्टोक फस्ट इसके द्वारा भेजा था कहां अंतरिच में कि जाई आप देखिए और पहली महिला की अगर बा है अगले प्रस्ट में कराये कि मक्षर भगाने वालाओ में सक्री रसान है मक्षर भगाने वाली दवाओ में सक्रिय रसान कौन सा है कौन है खाई यक्तिव कें कुण है जिसleistे मक्षर भाग जाते है कि आपने तो बहुत देखा हो, प 15 समख रहे हैं डेर सार देखा होाग, लेकिन यहाँ देख लिजे, कौन है, करा एलेथ्रीन है, एट्रोपीन है, टो आईसो प्रोपाक्सी फिनाइल है, बेंजीन हेक्साकलोरोफीन है, तो इसका सही उत्तर क्या है दोस्त, हम आप बदा दे मक्छा भगाने वाली है, यह से आप सुने होंगे कि मक्छा के लारवा को कौन मचली खाती तो होती, गैमबूसिया, समझ रहे हैं, गैमबूसिया आपने सुना होगा, और इसका राइट एंसर क्या है, एलेथ्रीन इसका सही उत्तर क्या है दोस्त, इसका राइट एंसर है एलेथ्रीन, एक संसलेशित कीट नासक है, क्या ही है, यह संसलेशित कीट न यह कह रहा है अब देखे भविस की धात ऐसा धात साथ भविस की जोड़ दिया क्योंकि अन्य धात वी जो इसमें नस्ट होती जा रहे देरे-देरे खतम हो जाएंगे तुसे हम क्या कहेंगे भविस की धात कहेंगे नहीं ना खतम हो जाएंगे लेकिन भविस में कौन रह सकती है ऐसा कह रहा है कि अलुमिनियम किसे कहते है भविस की धात तो दोस्त हमाब को दादे इसका सही उत्तर क्या है आप देख रहें बिल्कुल यह क्या है टाइटेनियम टाइटेनियम को कहा जाता है भविस की धातु क्यों कहा जाता है क्योंकि यह ज़्यादा हीट करने की भी इसमें सक्ती होती है मलब यह ज़्यादा ज़्यादा तापमान को भी यह सक्सा सक्ती है और स्टील से कई गुना हलकी भी होती है क्या होती दोस्ती स्टील से कई गुना यह टाइटेनियम हलकी भी होती है और इसमें जल्दी जंग वंग नहीं लगता है तो स्टील में क्या जंग लगता है नहीं न तो इसमें क्या लगेगा इसमें तो और नहीं लगेगा इस कारण से इसे क्या कहते है भविसी की धातु कहा जाता है चलिए अगला प्रसंद देखते हैं दोस्त अगला प्रसंद क्या करा है उसको भी देख लेते हैं साथ नंबर का करा कि पौधों की बृध्धी के संबंद में निल्खित में से कौन माइक्रो न्यूट्रियंट है कौन करा है मैक्रो न्यूट्रियंट देखे दो प्रकार के एलिमेंट होते हैं समझ रहे कौन दो प्रकार के एलिमेंट कौन है एक होता है माइक्रो एलिमेंट माइक्रो सुच्म पोसकत और एक होता है मैक्रो एलिमेंट समझ रहे हैं अब मैंने बताया था दोस्त अब आपको मैंने एक फर्मूला भी बताया था इस element के लिए कि जाने मन कल फिरवाना समझ रहे हैं अब ऐसा मैंने बतायओ था अब देखने जिंक हो गया मैगनेज हो गया बोरान खारवन और आक्स ये नहीं है भाई करक्लोरीन है, आईरन है, यह सभी क्या है, यह माइक्रो न्यूट्रियंट है, अब इसमें देख लिजिए, यह सभी आ गया ना, बोरान भी आ गया, बोरान भी यहाँ है, यह माइक्रो न्यूट्रियंट है, क्या है, यहां पूछ क्या रहा है, मैक्रो, मैक्रो पूछ रहा है, ति यह माइक्रो है माइक्रोन्यृट्रियंट है तो बॉरान भी यहाँ है और क्या है। यहाँ जिंक भी है जिंक हो गया यह भी नहीं होगा अख कलौरीन गाल मतलब कलौरीन भी नहीं है यह भी नहीं है तो है कौन-potbudetium हम, micro nutrient कौन है दोस्त, यह है, Potassium, इसका सही उत्तर है, चलिए अगले प्रस्न की बात करते हैं, कि अगला प्रस्न क्या कह रहा है दोस्त, चलिए, देखे अगला प्रस्न कह रहा है, Phyromons कहां पा जाते हैं, ऐसा कह रहा है, कह रहा है कि KETO में होते हैं, KETO में, सापों में पच्छियों में चमगाद़ों में तो फिरो मोंस किस में पाए जाते हैं तो इसका सहे उत्तर क्या होगा दोस्त इसका राइट अंसर है कीटों में पाए जाते हैं कहां होते हैं कीटों में अब आप सोच रहे हैं तो फिरो मोंस क्या है आप समझिए फिरो मोंस क्या यह एक ऐसा यह रसायन है, जो कीटों दोरा उससरजित किया जाता है, किसके दोरा उससरजित किया जाता है, कीटों के दोरा उससरजित होने वाला यह प्रणार का रसायन है, और यह बिपरीत लिंग वाले कीटों को आकरसित करता है, जो बिपरीत लिंग वाले जैसे एक नर है और मचल जाता है किसी को आप देखेंगे अगर और किसी को अगर देखे तो आपका दिल भी डोलने लगता है तो किसका आपका दोस्त नहीं है दोस्त हम आपको वदा दे ये किसका दोस्त है फिरो मोंस का तो आपके अंदर भी एक हार्मोंस उत्षारित होता है, किसी को देखेंगे, कहेंगे अरे वा गुरु एक बार तो और देख लो, आप समझ रहे हैं, तो इसी तरीके जैसे ये देख रहे हैं, और ये थोड़ा देखें, साइड कितनी तिर्ची निगाहों से देख रहे हैं, त कौन एक जोड़ा ऐसा है, जो सही सुमेलित नहीं है, ऐसा कह रहा है, कह रहा है कि लैक्टोज, कह रहा है कार्बोनीकमल, सोडा वाटर, ये सही सुमेलित है, फार्मीकमल, लाल चीटी, चीटिया चलती, तो फार्मीकमल का सराव करती, काटती है, तो समझ रहे हैं, ताटरीक इसका सही उत्तर हो जाएगा ठीक है यह सही सुमिलित नहीं है चलिए अगले प्रस्ण की अगर हम बात करें, अगला प्रस्ण क्या करा है, इसको भी जरा ध्यान दीजिए, अगले प्रस्ण की तरफ, देखे कह रहा है, अंतर राष्ट्री योग दिवस कब मना जाता है, तो आप देख रहे हैं, आप भी योगा करिए, लेकिन हाँ, आप य जोग जोग नहीं कर सकते कहीं जिम में गए तो आप इसी तरी इस करेंगे तो क्या योग होंगे दूचार तो अब नहीं कहेंगे कुछ नहीं कहेंगे तो अंतराष्टी योग दिवस का मना जाता है कहरा है दू अप्रेल को 21 जून को 21 माई को तो इसका सही उत्तर क्या है दोस दोस्त इस प्रकार का हमारे लेक्चर आपको कैसा लगा आप हमारे कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जरूर बताएगा आज के हमारे इस लेक्चर में बस यही तक फिर मिलेगे नेक्स लेक्चर साथ ओके थैंक यू जैहिन